Hi everyone, welcome to my YouTube channel Lisha's Dental Classroom. So so, आज हम लोग ये बात करने वाले हैं कि क्या आपके बच्चे चॉकलेट खाते हैं? आपका आंसर ज़रूर होगा कि हाँ, ऐसा कोई बच्चा ही नहीं है जो चॉकलेट ना खाता हो। और दूसरा चीज़ ये है कि बच्चा और चॉकलेट का रिलेशनशिप बहुत ही ज़्यादा डीप है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि अगर आप ये सोचते हैं कि आप अपने बच्चों को ये सिखा देंगे कि उनको चॉकलेट नहीं खाना चाहिए तो बच्चे चॉकलेट खाना बंद कर देंगे। तो ये मेरा अगले का पूरा का पूरा वीडियो आपको वो पांच टिप्स देगा जिससे आप अपने बच्चों के दांत को सड़न से बचा सकते हैं। मेरा ये पूरा वीडियो सिर्फ और सिर्फ उन पेरेंट्स के लिए है जो ये चाहते हैं कि वो अपने बच्चों के दांत को कैसे भी करके सेव कर सकें। तो मेरे ये पांच टिप्स आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होंगे। मेरा पहला टिप ये है कि आप अपने बच्चों को प्लेसेबो ट्रीटमेंट दीजिए। अब ये प्लेसेबो क्या चीज़ है? फॉर एग्जाम्पल, आप उनको चॉकलेट तो दीजिए, पर चॉकलेट के जगह पे या तो आप कोई न्यूट्री बार दीजिए या फिर आप चॉकलेट फ्लेवर का कोई उसको न्यूट्रिशन वाला चीज़ दीजिए। इसको बोलते हैं प्लेसेबो ट्रीटमेंट। मैं आपको और एक एग्जाम्पल देती हूँ। कुछ पेशेंट्स डॉक्टर के पास ऐसे आते हैं जो कि मेनिया से आते हैं, तो डॉक्टर उनको क्या करते हैं कि उनको विटामिन्स के सिरिंजेस या फिर विटामिन के टैबलेट दे करके घर वापस कर देते हैं, जिससे उनको ये लगता है कि वो इस दवाई को खाने से ठीक हो जाएंगे। वैसे ही आप अगर चॉकलेट के पेपर में रैप करके उनको कोई भी गुड़, न्यूट्री बार, कोई भी बादाम देते हैं तो बच्चे उसी के वे से मोटिवेट हो जाएंगे और उनको ये चीज़ और ज़्यादा एक्साइटिंग लगेगा। मेरा दूसरा पॉइंट, आप बच्चों को dentist से डराइए मत, उनसे एक बॉन्ड बनाइए। उनको ये मत समझाइए कि अगर आप चॉकलेट खाओगे तो ये डॉक्टर आपके दांत निकाल लेंगे। आप उनको ये समझाइए कि ये आपके फ्रेंड हैं जो कि आपको ढेर सारे चॉकलेट्स देंगे। तो आपके बच्चा उससे ज़्यादा अंडरस्टैंड करेगा और dentist के बात को ज़्यादा से ज़्यादा बनाएगा। तो make a pure bond between doctor and your child. मेरा तीसरा पॉइंट, आप कोई भी बच्चे को अगर ये समझाने के लिए लग जाएंगे कि ये आपके लिए ख़राब है तो वो और ज़्यादा करेंगे। तो आप क्या कर सकते हैं, उनके फ्रीक्वेंसी को आप रोक दीजिए। जैसे कि आपका बच्चा अगर दिन में चार चॉकलेट खाते हैं, आप उनको चार चॉकलेट एक टाइम पे खिला दीजिए और उनको ये बोलिए कि आपको जितना चॉकलेट खाना है आप एक बार में खाइए। जैसे आप फ्रीक्वेंसी को कम करेंगे शुगर का, वो उनके टीथ में 50% रेशियो के कम से इफेक्ट करेगा। इसलिए बच्चों को आप एक टाइम पे या मॉर्निंग के टाइम पे जो भी देना है आप उनको दे दीजिए। मेरा फोर्थ पॉइंट आपके लिए ये रहेगा कि आप बच्चों को डराइए मत, धमकाइए मत, या फिर आप उनको इस बात पे समझाइए, आप उनको कुछ रिवॉर्ड दीजिए। अगर आप चॉकलेट नहीं खाएंगे तो आप हम लोग आपको आपका फेवरेट डॉल या फिर हम लोग आपको फेवरेट आपका सुपर हीरो ला के देंगे। मेरा पांचवा पॉइंट आपके लिए ये रहेगा, एज ए रिस्पॉन्सिबल पेरेंट आप अपने बच्चों को जिस तरीके से फिजिशियन के पास लेके जाते हैं वैक्सीनेशन के लिए, वैसे ही फ्लोरिडेशन के लिए प्लीज़ अपने बच्चों को dentist के पास लेके जाइए। Dentist pit and fissure sealant से आपके बच्चों के दांत में फिशर मतलब कि जो भी दरारें होती है उनको भर देते हैं, जिससे वो एक प्रोटेक्टिव लेयर बन जाता है दांत में और आपका बच्चा कितना भी चॉकलेट खाए उन दांत में वो इफेक्ट नहीं करेगा। आपके बच्चों का दांत उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितना आपका परमानेंट टीथ, क्योंकि आपका जो प्राइमरी टीथ होता है उसी के प्रेशर से आपका परमानेंट टीथ भी इरप्ट होता है। तो अगर आप ये समझ रहे हैं कि ये तो दूध दांत है या प्राइमरी टीथ है, ये निकल जाएगा, तो ये आपका सबसे बड़ा गलती है। वो अगर पहले इरप्ट हो गया या लेट इरप्ट हो गया, आपका परमानेंट टीथ में वो सारे प्रॉब्लम्स आएंगे जो कि एक प्राइमरी टीथ को आप अगर पहले ठीक करवा लेते हैं तो ये सारे प्रॉब्लम नहीं होते। प्लीज़ आप अपने बच्चों के दांत से या अपने दांत से कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए, क्योंकि ये एक ऐसा प्रॉब्लम है डेंटल का जो कभी भी घटता नहीं है। और ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि एक दिन में आपके दांत में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। इसको लंबा समय चाहिए इफेक्ट करने के लिए, तो आपके पास बहुत सारा टाइम है। इसके बाद जैसे कि आपको पता है कि एवरी वीडियो के बाद मैं आपको एक टिप देती हूँ, तो बच्चों के लिए ये टिप है, आप अपने बच्चों के खाने में फ्लोराइड टैबलेट दे सकते हैं या फिर किड्सोडेंट जैसे toothpaste को यूज़ कर सकते हैं, जिससे क्या होता है कि एडल्ट toothpaste और बच्चों के toothpaste में एक फ़र्क होता है, वो होता है फ्लोराइड का। फ्लोराइड का परसेंटेज बच्चों के toothpaste में ज़्यादा रहता है, जैसे कि किड्सोडेंट में। तो आप जब उसको यूज़ करवाते हैं अपने बच्चों, जब आप उसको यूज़ करवाते हैं अपने बच्चों के दांत में एक पी साइज़ में, तो आपका बच्चे को वो फ्लेवर भी पसंद आता है और दो टाइम वो ब्रश करने के लिए भी रेडी हो जाता है। तो here I end my video. आप, आप मेरे सारे वीडियोस एंजॉय कीजिए और कमेंट बॉक्स में प्लीज़ अपने कमेंट और अपने क्वेश्चंस डाल दीजिए। Thank you and have a nice day.